शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें क्या कि All klar विए सब्सक्राइब का शब के लिए सब्सक्राइब का दो जना है कि यू एक्या दो wastewater सम्सक्राइब खिला तर खफवे गन उत्सक्राइब कान इफमेजियोज है कर दो दो सकता है प्रूम्नमस्षिवाइ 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 यह आफ ता विसमत असले है इस पार आने में कोई तकलीफ तो नहीं हुई नहीं तेरा आदमी सही जंगा पर मुस्तैट था जल्दी माल निकाल लो एक घंटे में तुम्हें वापस जाना है वरना ड्यूटी बदल जाएगी चलो है माल चेक कर रहा आदमायँ कर दो पर दो कर दो, कि कमरेते को आदे जरेने पाए जो जर्दीका चलो जरब भीचर कि माओ कोई जो निलिच नाएगा आद़र्ग में भारू दे तेर तरीक तेर आपताब वो लूग आ रहे हैं आपताब आपताब वो पीछा कर रहे हैं आपताब पिर निकाल के ग्रणेट भैक नहीं आपताब मजी चलाना नहीं आता है पिर निकाल कर भॉप भैक आपताब तरक में गिर किया उस्से उठागर पार फैक इस दिखनी रहा है दूट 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 कुचा कुचा अरे यह तो मुस्तफाल हमारे गाउं का चुरा उखाल उतार दूगा थारी वोडर की चुकी पर सोते हो फॉप सेहो सु हो तो दन पहले पारलीहमेंट में हर ना हुआ की ततमकर लेकर ढूट देंगे इंकवरी कोरी कसा उम पर क्यज इभार ढूद हूग दूब तो दूग केजे गाद तूग यह तो मामूली प्याते हैं असली मलाई तो कोई और खा रहा है कुछ तो करना ही होगा भक्ता यह राजस्थान है यहां के रेत के बवंडर में बहुत कुछ छिपा है मज़ा आएगा कल रात तुम कहा गए थे कई नहीं जूद बोल रहे हो तुम मुस्तफा ने मुझे बता कि कल फिर तुम बॉडर गए थे बहुत कुपसूरत लग रहे है तुम अहां अफता तुम जानते कल हम जंबू जा रहे हैं रहाना की शादी के लिए उसके बाद अबू का तबादला हो रहा है धौल पूर में तुम रिष्टे की बात करने कब आओगे घर रिष्टे की बात ता हो गई किस से अपने रब से देखो मजाग मत कुछ जन्नत की सेर करोगी जन्नत आओ मुझ पर भरोसा है थोड़ा थोड़ा तो फिर आखे बंद करो क्यों तुम्हारी आखे इतनी खुबसूरत है कि इन tenía देखता रहा तो आज बस तो आज क्या है कि जो मैं तुम्हें मैसूस कराव नजाता हूं उसमें थोड़ा वक्त है लेकिन आज मैं उसे अशार का एसास ते ईलाना चाहता हूँ तो आज वहां आज तोपर और ऑखे बंद करो हवा का पहला जोका तुम्हारे दामन को चुना जाता है तो चुने दोना आसमान ने अपनी पाहें पहलाई है वो तुम्हें अपनी आगोश में लेना जाता है लेने दोना परसाथ होने वाली है होने दोना आसमान से पहली पूल तुम्हारी दरफ आ रही है होने दोना वो पिको ने दो ना, हाथ ताप दिवाना, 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 दिवान खो गया, दिल दिल पर देशी हो गया, दिल का आना हाय हाय, दिल का जाना हाय हाय, ये आया वो गया, जाने कहां खो गया दिल दिल पर देशी हो गया दिल दिल पर देशी हो गया मेरा दिल लब पास है तेरे तेरा दिल लब पास है मेरे मेरा दिल अब पास है तेरे तेरा दिल अब पास है मेरे मैंने तुम को देखा जब से मुझे को इस पर शक्ता तब से एक ना एक दिन छोड़ के मुझे को जाएगा दिल दिल पर देशी हो गया दिल दिल पर देशी हो गया एक दिल पर देशी हो गया हम दोनों है बस जाने की राहन ही वापस आने की हमने देखे प्यार के सपने हम दोनों है दुश्मन अपने हम दोनों को नींदनाई सारा जग सो गया दिल दिल पर देशी हो गया दिल दिल पर देशी हो गया दिवाना दिवाना दिल दिवाना दिल दिवाना दिल दिवाना दिल दिवाना दिवाना दिल दिवाना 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 बताओ जूराप ट्रक में तेरे साथ कौन था अपने मूँ से क्या तारीफ करेगा मेहनद से तो डरता ही नहीं मेरा बेटा दो महीने में एक कारखाना खड़ा कर लिया है खुदा की महरबानी से जिन्दगी मजे से कट रही है बस एक कमी है तो बहु की जो खर में आके राज करे इसके अबबा क्या करते हैं? जी वो हमारे साथ नहीं है वो उनके साथ हैं जिन्हें शायद वो हमसे जादा चाहते हैं कब हुआ इंतकाल? रुकसाना बेटी नहीं नजर आई अभी बुलाती हूँ फैरो बेगम उससे पहले कुछ बातें साफ हो जाए तो बहतर है हम समझे नहीं देखिए वहन जी हम भी राजस्थान के हैं जाद विरादरी में उठना बैठना होता है अब लोग आगा पीछा पूछेंगे तो क्या कहूंगा? मेरे अबबा अजमेर में मौलाना थे और मेरे दादा नवाब के मौलवी थे और आफदाब के अबबा रहने दीजिये बहन जी मेरा मूमत खुलवाईए इसके नाम के आगे कोई नाम नहीं है बाप का नाम ही वो कश्टी है जो आलाद के लिए जिन्दगी के तूपानों में सहरा होती है इसके पास तो तिनके का भी सहरा नहीं है चलो मी है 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 हाई लेट, लेट नर्विस? तुम्हारे वकील ने मुझे सब कुछ बता दिया है जाए तुमने एक बार फिर इस कॉंट्राक के लिए अपना सब कुछ नाप पर लगा दिया है ना मुझे वह कॉंट्राक मिलेगा एरागिनी क्योंकि मेरी तयार इतनी पक्की है कि वो लोग मुझे ना करी नहीं सकते आपकी मैंद से मैं और मेरे पार्टनर्स बहुत खुश हैं वेल दान मिस्टर धरनजय थैंक यू सर वेल, तैस पड़ी माच इट जेंटलमन मैं हिंदुस्तान के सबसे बड़े शहरों के में होडिंग्स और चालीस अकबारों के पूरे-पूरे पन्ने बुक कर चुका हूँ अडवांस पेमेंट जा चुकी है आपका ये प्रोडाक्ट एक तूफान एक सहलाब की तरह आएगा सर और हिंदुस्तानी मार्केट पर काबू कर लेगा मिस्टर पंडित सर आप जानते नहीं मने इस पर कितनी महनत किया है वी मस्ट मूब इस केमपें इमीजिटली सर मिस्टर पंडित हम आपके साथ हैं लेकिन इस कॉंट्राइक पर दसक्खित तब होंगे जब हमारे चेर्मेन परसो विलायत से लोटेंगे कॉंग्राचुलेशन्स एनिवे ये कॉंट्राइक आपका ही होगा ये जल्दी करो शूर शुरू हो जाएगा अरे पहले मेरा प्लान तो सुनो ओफो अब कॉन सा प्लान है जै मारी बाकी जिंदीगी का प्लान अरे रागणी सुनो तो सही मैने इतनी महनत से तयार किया है ओके टेल मी ग्रेट एक बार मेरी फॉरण कंपनी के साथ डिल पक्की हो जाए कॉंट्राइक पर दस्तकत हो जाए तो बस 14 तारीको शादी की शॉपिंग और तयारी शुरू 16 तारीको शादी के काट चपेंगे 18 तारीको कप्ड के बस बस इतने सपने मत देखा करो डर लगता है जिंदगी में पांच मिनिट के बाद क्या होने वाला है किसी को नहीं पता अचानक कुछ भी हो सकता है अरे अचानक वचानक कुछ नहीं होता रागिनी यह सब डर्पोक लोग सोचते है मैंने जो सोचा है वो पाके रहूंगा बासकोंगा ज़रूर बासकोगे जै तुम्हारी फोटो और वो भी पेपर के पहले पन्ने पर चेक दिस धनाचे पंडिट जस्टिस स्वराप जी के हाथो अड़र्टाइजर का सबसे बड़ा वोट पा रहा है वाव इंदिया के बिजनिस मार्किट पे पचा जाएगा 25 साल कहोनार स्मार्ट टाशिंग डाइनामिक बस बस मेरे हसाब से आज के लिए डाइनामिक तक ही काफी है और साथ में हैंसम भी लेकिन साथ में ते स्वराप जी खड़ा है बड़ा तुमें हैंसम लगता है कि शायद अब तो ऐसा ही होगा क्यूंकि जस दुनिया के बार में मैंने सोचा है उसमें बस हम और तुम रहेंगे और हमारे साथ काम्याभी ही काम्याभी क्यों क्या ख्याल है पच्चे हो तुम बिलकुल पच्चे हाँ बच्चा हूँ मगर बल्ट शरारती हूँ बैंड बजा दूँगा तुमारी अच अच हेलो मिस्टर पंडित क्या हूआ बाबा को उनकी हालत बहुत खराब है आप जल्दी आजाएए थैंक्यू डॉक्टर साब मैं भी आ रहा हूँ कि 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 क कि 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 करतब पेटा तुम तुम धनन्जे हो हाँ जी जी तेरा बेटा तुम कौन है वो बताती हूँ बाबा यह सब क्या है इतने मैनों से आपकी कोई ख़बर नहीं और अच्छाना कि यह सब आपको फारण मेरे साथ वापस आना पड़ेगा और नहीं मुझे तुमारे साथ बहुत सरूरी बात करनी है कुछ बोलो कि नहीं क्या सुनना चाती हो कि मैं अपने पाप के बारे में जानकर बहुत खुश हूँ उसके होने ना होने से कुछ नहीं पदला मैं तो आज भी वही हूँ किसी की नाचाय सोलाथ ऐसा मत बूल बेटा वो तुझे अपना नाम देना चाहते है मुझे किसी के नाम की जरूरत नहीं मेरा नाम आफ़ताब है और मेरी कहानी इसी से शुरू होती है और इसी पे खत्मों की मैं और मर्यम दोनों एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे और शादी करना चाहते थे लेकिन उन दिनों एक हिंदू लड़के से मुसल्मान लड़की की शादी फिर भी तुमारे दादा से इजाज़त लेने के लिए मैं कलकता से बंबई आया लेकिन किसमत देखो तब ही पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच सनिक 70 की लड़ाई शुरू हो गई और एक दिन अखबार में मैंने मरने वालों में मरियम का नाम पढ़ा बस हार मान ली मैंने और कुछ दिनों के बाद तुमारी माँ से मेरी शादी हो गई लड़ाई के आखरी दिनों में पता चला कि तू मेरी कोख में है मैं उनसे मिलने बंबाई गई वो तो नहीं मिले लेकिन उनकी बीवी ने अपने बसे वसाए घर का वास्ता दे कर मुझे लोटने पर मजबूर कर दिया और बेटे मरते वख तुमारी माँ ने बटाया कि मरियम जिन्दा है और मेरा बच्चा उसके साथ है उस दिन से बस वो तुम्हें मिलने की भीक मांगते रहे और मैं उन्हें मना करती रही क्योंकि मैं जानती थी कि तुम्हारी जिंदगी की सारी करवाहर सारी नराज़की का सारांश वो आदमी है बेटा मैंने डर को कभी अपने नस्दीक आने नहीं दिया लेकिन जब मुझे एसास हुआ कि तु मेरी कोक में है मेरे अंदर से आवाज आई क्या मुझे हक है इस बच्चे को दुनिया में लाने का ये जानते हुए कि मैं एक नाजायज आउलाद पैदा करने जा रही हूँ ये जानते हुए कि दुनिया का हर आदमी अपनी कमजोरी को छुपाने के लिए इस बच्चे को अपनी इज़त की ठाल बनाएगा तब मेरे अंदर से जवाब आया मेरे इस फैसले को पाक बनाना सिर्फ मेरे पच्चे के हाथ में होगा तु चाती है ने मैं उससे मेलू चल इस तरह नहीं बेटे मैं इतना बड़ा नहीं हूँ चो अपनी सारी सिंदगी का जाहर एक ही खोड में पीजाओ हूप आयाओ पात्र एक है नहीं हूद आयाओ झास के जाओ झायाओ आइन सारी सिंदगी के बनाना सिर्फ मेरे अलाओ पात्प इस है जाँ हुआ 뉴스 लोग刺ी का जाए चल कर दो कर दो यही वो आदमी है जिसने हमारा ट्रक उड़ाया था और यह इसका शहरी भाई है जो हमारा काम करेगा इसी तरह आत्मा पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर को धारन करती है और शास्त्र कहते हैं पिता की मिर्त्यू के बाद उनके अधूरे संसकार, उनके सारे संकल, सारी इच्छाएं, सब कुछ बड़े बेटे को ही पूरा करना है पिता के वन्ष को आगे बढ़ाना है और पिता के सारे संसारे क्रिष्टे नातों को मन, वचन, कर्म से अपना लेना है अब वो ही उसका उत्राधिकारी है बड़ा बेटा आगे आए और मुखाग नी दे लाइए पढ़िचे खरे उसका आगे कर दो कर दो कर दो इस सोमवार के अगले सोमवार एकादेशी है बेटा, बहुत शुब दिन है, उसी दिन आके अस्तियां ले जाना और विसर्जन कर देना बहुत शुब रहेगा आफटाफ, बेटा, तुम रसंपूरी होने से पहले क्यों चले आए? मैं धननजय को घर बुलाना चाहती थी, तुम्हारे अबबा की आखरी खायश थी कि तुम दोनों भाई कौन से भाई की बात कर रही हो तुम, किसका बाप, ना मेरा कोई बाप था, ना भाई है बेटा, मैं जानती हूँ जानती है तु शाहिद ये जानती है, कि तेरे एक फैसले ने मेरी जिंदगी में कितना सहर बर दिया था लेकिन तु ये नहीं जांती कि तेरी आज की सिदने क्या किया है मैंने अंबने जखमों को जदगी भर पाल कर रखिर परत दिया था कि तुने अज एक छटके में उन्हें फिर से ताजा कर दिया है कम से कम मैंने अपनी एक पहचान तो बनाई थी कि मैं किसी की नाजाएज उलाद हूँ आज तुने मुझ से मेरी पहचान भी चीली तुने मुझे एक दिवार बना दिया है जिस पर वो अमीर जादा थुक कर चला गया मुखागनी हिंदू रस्म है शायद तुम्हारे मुसल्मान होने के नाते बात मजब की नहीं है बात हग की है तू जानना चाहती है न कि मुझे जनम देने का तेरा ये फैसला सही था या गलत तो सुन तेरा ये फैसला गलत था तूने मुझे कोक में ही मार दिया होता हुआ हुआ है क्या सुनना चाहती हो तुम कि मैने उसे मुखखणी का हक चीन लिया हक उससे चीना जाता है रागणी जिसके पास हक हो लेकिन जय तुम्हारे बाबुजी का ही तो कहना था कि उन्हों ने अपनी जवानी में गलती की थी और वो अफताब और उसकी माबस वही हैं मेरे बाब की तुम अपनी जिंदगी के इतने बड़े सच को मानने से कैसे इंकार कर सकते हो वो लोग अब तुम्हारे अपने हैं जय रागणी फ्लीज बंद करो तुम्हारी ये फिलोसिफी और मेरा दिमाग और खराब मत करो अरे तु कासा है सर में आपके पास अनात अश्म से अरे एक जानते हो क्यों कि मुझे एक कांट्रैक्ट जहिए सिर्फ एक कांट्राक्ट जिसके लिए पिछले पांथ साल से मैं दिन रात महरत कर रहा हूं जिसके लिए मैने अपना सब कुछ ताव पिलागा रखा है समझ गया अब तु एक कांट्रैक्ट निल गया तो चंदा दो क्या में तिरलेक नया अनात अश्म खड़ा कर दूंगा लेकिन अगर नहीं मिला तो मैं भी तुम्हारे साथ कटोरी लेकि घुमूंगा अब तु यह ले और जा थैंक्यू सर तुम जानते हो तुम क्या करें थे तुम एक अंजान बच्चे के साथ अपनी पूरी जिंदगी अपना पूरा बैंक बैलेंस डिसकास करें थे तुम पा तुमारी अपनी फिलोसिफी है वाट वस एट नफरत से यतना क्यू दरते हो वाह यह मेरी बैंड बजी है और तुमे फिलोसिफी सूजी है पागल मैं नही पागल सारी दुनिया हो चुकी है एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोरों मिले तो बने प्रेम कहानी एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोरों मिले तो बने प्रेम कहानी बुझ जाए दिल के ओ आग आग ते अब के बरस तो बरस जाए पानी एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोरों मिले तो बने प्रेम कहानी प्रेम कहानी कशव् सुन साटक童 पिजैए गॉमं झुल्फिं मेरी ऊज़्छा देतू गारल मेरा बिखरा देतू तुझको इजाजत है ये जालिम मुहबत है ये शर्म बहत आती है मुझे पर तुझसे मैं क्या शर्मा मेरा लही इसमें धोश होश नहीं मुझे को मरो गई तेरी दिवानी एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोरों मिले तो बने प्रेम ताहानी प्रेम ताहानी चाहे मुझे जला दे तू दिल की लगी बुझा दे तू कैसा समा गया लब पे दुमा गया शूकर मुझे को देख जरा शबनम में है कितने शोने होने लगा दिल के और पारी दर नया है पर चोड पुरानी इक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोनों मिनितों बने प्रेम ताहनी प्रेम ताहनी स्टॉप इट रागिनी मुझे के ला रहने दो तुम जाओ यहां से यह दिल तेरा दिवाना है घुस्सा नहीं यह बहाना है तुझसे खाफा मैं नहीं तुझसे जुदा मैं नहीं उपर से मैं कुछ भी कहूँ अंदर से तूट गया हूँ हाँ मेरे होटों के पास भ्यास मेरी जाग उठी है ना कर बैमानी एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोनों मिले तो बने प्रेम कहानी पुझ जाए दिल की ये आग आग में अब के परस तो बरस जाए पानी एक जवानी तेरी एक जवानी मेरी दोनों मिले तो बने प्रेम कहानी प्रेम कहानी लुOP कहानी स्क्सक्क्राइबे प्रेम कहानी इन्यूम उध मेरी भी ओवया कुछे प्रेम कहानी प्रेम कहज़ा सुपक्षं़ również स्व dum, ऑ्लाव मेरी बने मेरी प्रेम कह'. हाँ, जी, आप कौन? मैं आफ्ता बोलरा हूं, मुझे तुमसे एक जरुरी काम है. तेखो फिलाल में तुमसे बात नी कर सकता हु. मुझे अपना नमबर दो में तुम्हे वापिस फोन करता हूं. मैं तुम्हे अपना नमबर नी दे सकता. क्यूं? क्योंकि मैं जेल में हूँ मुझे तुमारी मदद की जरुरत है तुम कल यहां आ सकते हो नहीं, नहीं, मेरे पास बहुत काम है मैं नहीं आ सकता दरनजे मैं बहुत मुसीबत में हूँ देखो वो सब तुम जानो मैं नहीं आ सकता समझने की कोशिश करो अगर कोई और रास्ता होता तो मैं तुम्हें नहीं बुलाता फैसला तुम्हारे हाथ में जे, रिलाक्स जे एफो जी, इतने दिन हो गए, ये क्या लगा रखा है साब, हमारा माल अभी तक नहीं पहुचे अभी आना बहुत कर्म है, सरकार में खास कमिशन बिटाया है, बॉटकी स्पक्लिएं के बारे में तुम्हारे प्राब्लम से हमें कोई वास्टा नहीं साओदे के पैसे मैं अडवांस में मैं पूरे दे चुका हूँ तुम्हारे साब में उड़ा था, अब और त्यार के पाद उपस के लिए तोड़ा वक्त चाहिए चल चल अफ्ताब से मिलना है क्या हाँ वो घर पर नहीं है तो फिर कहां मिलेगा वो आओ मेरे साथ तुमने तो कहता कि तुम जेल में हो यह सब मैं तुम्हें फोन पे नहीं बता सकता था तो कम से कम इतना तो बता दो कि मुझे यहां क्यों बलाया है मुझसे किसी का माल खराब हो गया है उन लोगों का काफी नुक्सान हुआ है वो लोग चाते हैं कि मैं ओके समझ गया तो यह सारा नाटक पैसों का था बोलना कितना चाहिए पांच हजार दस हजार पंद्रह हजार हां माल तो पचास लाक का था पचास लाक अरे कोई मजाक है देख मेरे पास कोई बाप दादा की जागी नहीं है जो कुछ भी है मेरी खुद की कमाई है मुझे तुम्हारा पैसा नहीं चाहिए मेरी एक चीज ला दो अस्पताल के पीछे एक गोदाम है जिसमें एक अलमारी है उस पर एक बैग रखा है बस बूला दो अरे तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है तुम क्या करते हो क्या नहीं करते हो से मुझे क्या लेना देना है मैं इस लफड़े में क्यू भजो देखो मेरी अम्मी की जानकत्री में और इस वक में सिफ तुम पही परोजा कर सकता हूं लेकिन उस बैग में क्या है डरने की कोई बात नहीं है उसमें कीमती चीज है, बस, लेकिन तुम्हारे सब सवालों का जवाब मैं पात में दूँगा, वक्त बहुत कम है, बस, वुचीज ला दो, परुजा रखो, तुम्हें कुछ नहीं होगा हुआंट कर दो कर दो कि यूंसाले तुन्हें तो कहते कि वहां कुछ भी नहीं है देख देख इसे वहां किसी की लाश पड़ी हुई है खून हो गया किसी का तुम्हारी तो मैं अपना काम छोड़ कर तुम्हारी मदद करने आया था और तुमने मुझे भसा दिया अपनी क्यों भसा है मुझे बोल भरोसा है नहीं करना चाहिए था कभी बंदूक लेके खड़ाओं किसीने मेरी फोटो खीच ली हाथ मत लगाना मुझे रुख जाओ यह किया उन लोगोंने अम्मी के साथ अगर मैं तुम्हे नहीं बुलाता तो वो रोज एक उंगली काटते मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था मैं अपनी अम्मी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ तुम्हे तो क्या बस में हो तो खुदा को भी बुला लूँ सुनो बादचीत बंद करो जलो मेरे जाट क्या अज। कर चाग वो आदमी कोन है गवराव नहीं गवर से मेरी बात सुना मैं सिर्व ना जाना चाहता हूं कि मुझे यहां खिन ला गया है तुम लोग मुझे चाहते क्या हो जस्टिस सवराब जी यहां मीटिंग में आये हुए हैं और मीटिंग के बाद वो अपने कार से दिल्ली के लिए सिठी है और कुछ रुपए बिजनस के जबान में इसे रिश्वत कहते हैं तुम लोग पागल हो गया हो सारे हंदुस्तान को मालूम है कि जच साथ रिश्वत नहीं लेते हैं रिश्वत तो सब लेते हैं सिर्फ अपने अपने तरीके से तुम यह पैकेट उनके कार में रख सकते हो और यह बात हम जानते हैं कौन है वह अदमी जतना कहा जाए तुम सर्फ उतना है करो कि तुम लोग अपना होंब कर चुके हो देखो मैं जानता नहीं तुम लोग कौन हो लेकिन यह काम में नहीं करूंगा तुम करोगे और जरूर करोगे कि अगा एग अगा है कि अगे आप आप को इस्टेटमें डेना चाहेंगे साथ जिस हत्यार का काम दुश्पनों के आतंगवाद को रोकना है उस पर भष्टाचार का जंग लग चुका जस्टिस सराब जी आपका इशार है कही ऑफिशल्स की तरफ तो नहीं है यहाँ ऑफिशल्स हमारे बॉर्डर पर हत्यार है लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारे को सीनेर ओफिशल्स सरत के पार बिच चुके हैं लेकिन सर इस तरह अपने ओफिशल्स पे शक करने से उनका होसला नहीं तूटेगा? रश्ट ओफिशल्स को ढूण निकालने से ही हमारा होसला बढ़ेगा और शक्कौन कर रहा है सारी रिपोर्ट्स, सारी डिटेल्स इस फाइल में मौझूद है मैं दिल्ली जा रहा हूँ और 24 खड़े के अंदर इसमें से सच निकालनूगा और उस सच को पार्लिमेंटी कमिटी के सामने रखूँ एनफ बोल कहां भीजा उसको तरी आए, थैंक्यू जाए जैसे स्वराद जी मिस्टर धननजे पंडित हम आए करेक यह क्या कर रहे हैं आप आपको डूंड़ते वह आगे सर मुझे इस सॉलाइट मैं जानता हूं इन्हें हम, सो, साहर, मैं, मैं इंडिया के मोजुदा हलात पर एक डॉक्यूमेंटी फिल्म बना रहा हूं सर, जिसमें आप मेरे हीरो हैं मैं है हाँ जिस तरह आप लड़नें सर उस पर यह फिल्म बनेगी मैं साबित करना चाहता हूं सर कि एक इमानदार ओफिसर तेश के कोने कोने में घूमकर प्रश्चाचार की खिलाफ सबूत किस तरह आए खटे कर रहा है मेरा कैमरा आपके कार तक में आपके साथ जाएगा सर ताक मैं आपका हर पहलू दिखा सकूँ सर आप जैसी लोग तो हिंदुस्तान की नौ जवानों में जागरुती लाएंगे I really appreciate your help बढ़े मैं तुमारे साथ हूं लेकिन इस वाठ जल्दी मौँ मुझे दिली में कॉल करना Thank You Sir Thank You Your Honor पुरिए और लाते हैं भगता यह बातों से नहीं मानने वाला मैं आप से हसार आप के चुका हुआ इस्पेक्टर साहब वह आदमीं अधेरे में नहीं तेखा था मैंनो उसकी चकल नहीं देखी मैंनो hetk मैं जूट क्यों बोलुं औरे जिसे मेंदेखा है आप उसे क्यों नहीं ढूंडते है बंदे थारी नो दंकी छोड़ बता बता तुझे बं किस ने दिया बता यह क्या कर रहा है आप मुझे बंबे फॉन करना है मुझे अपने वकील से बात करनी है छोड़ दीजे मुझे अपने सहरी दलालों का दर्मा दिखा इबाडर को इलाको है यहां मैं ही वकील हूँ मैं ही जज हूँ और मैं ही चलात हूँ तो मेरे पीसे क्यों पर रहे हैं उसकी के वाले को डूड़े हैं ना क्यों कि ताले पड़ेगा ना थारे जिमान पर हैं अब मैं तुझे बताता हूँ तु और थारो भाई वो मर्यम को छोड़ा तुम दोनों मिलके इस इलाके में हत्यारों की तसकरी करते हो हाँ वो यहां देहाती और तु सफेद पोसेरी अच्छी जूड़ी है हाँ अच्छी जूड़ी है अरे मेरा उससे कोई देना देना नहीं है लेकिन उसी आग्मी ने मुझे फसा है अब उससे क्यों नहीं आगया तो थारी एक-एक हरकस से वाकिफ हूं है रिकॉर्ड है थारा मेरे पास बहुत चर्बी है न तुम लोग साले जिस थार में खाते हो उसी में थूखते हो नासूर बन गए हो हमारे लिए बहुत कर्मी है चल देखा देखा अपनी गर्मी अब गंते लोग गंदा खून घूर घूर कर क्या देखता है नजर निची कर नजर निची कर कर दो गिराओ हतियार मैं खहता हूं गिराओ हतियार नहीं नहीं कोई कर देखा नहीं स्वर की बात्रा मज्या धरन जै बंदूक लो अफटाब बंदूक लो यिजस विपली टारिया जलो विवब गोँआ अधे लो येलो जलो जलो आपका हो चाहिए प्लिप खुर्डे के और से और भभानी फिर्टे करें खुरते हैं झाल एकाल एक पॉँष अर अर एकाल वड़ लगड़ प्रम एकाल कर दो, कर दो, कर दो! आप कि हुआ आपकी तारी खुप मैं सीबी आए से हूँ ऐसीस्टंड डारेक्टर मनोर सिंग जड़ेजा तो हम क्या करें हम नरिमन्स और जी की हत्या की इनिवेस्टिकेशन के लिए आए हैं किस छान भीण करेंगे अब है केस बिल्कु सीधा साधा है दोलो भाई आतंकवाती हत्यारों की तसक्री में घुसे हुए थे लगया कि सोराब जी उन्हें पकड़वा देंगे इसलिए गाड़ी में बम रखकर उड़ा दिया उन्हें पूश्ताच के दोरान कबूल भी किया है लॉंडेन है फिर भी मैं उनसे बात करना चाहता हूं वो दोनों तो अभी अभी यहां से फरार हो गए और आप लोग क्या खड़े-खड़े उनके आने का इंतजार कर रहे हैं नहीं वो साले गाउं के छोड़े आजकल बड़े खतरन आप शायद यह भूल रहे कि केस मेरा भी है मैं आपसे कह रहा हूं कि मैंने चानमीन कर लिया है मिस्टर बाइकुंट मैं सिर्फ अपना काम कर रहा हूं साले तुम जानते भी हो यह कितना बड़ा केस हो गया है मुझ पर इल्जाम लग रहे है आतक बाद के साइसिनेशन के एक जाज मारा गया है किस जनम का बदला ले रहे हो तुम मुझ से मैं खुद नहीं जानता था उस पैकेट में बॉम था अरे मैं कहता हम पाइक रोकर मु बइक करो को साल कली जुबं ओँ शेट अब क्या करेंगे हम है कहां अरे यार मुझे आपे पहुंचना आप मुझे वकील से बात करनी है तु जानता हूं यह और किया होता है है तु जानता हूं एक वकील क्या होता है एक काला कोट पहना आदमी जो तुमारे सारे पैसे ले लेता है, मगर कम से कम तुम्हें इंग जैसे मुसीबतों से तो निकाल देता है. तो रोका किसने है? जाना. अरे जन्नूम से कोई निकलेगा कैसे? तुम्हें लगता है है किसीने टैसी का नाम सोना होगा? एक सेक्नल एक्स्कूज में, किसमबड़ी गेट में एक टैसी प्लीज? टैसी? टैसी? टैसी! टैसी टैसी क्या चिलाता है? चिलाना थो प्लें प्लें चिलाना. वो भी आ जाएगा शाराप आफताब, तेख बहुत हो गया आफताब, मेरा बंबे पहुचना बहुत जरूरी है, वहाँ मेरी लाइफ की सबसे बड़ी मीटिंग है, और मैं यहाँ तुमा आओ, जब तक मैं मोटर सागल ठीक करता हूँ, तू पीछे डाबे बताना बूल और अगर खाना बोला है तो पीछे बोल, तो पीछे बोल, आपने लिए वो बोल दे, मेरे लिए दाल बाटी बोल, और सुन, मूधो के जा, आओ, जीज, शेट, अरे तू यहाँ क्या खड़ा है, जल्दी दही लेके आजा, साप साप साप, बंजा रहे हैं, अरे तू उसके छ बंजाले, नाचने गाने वाले, नाचने वाले, हरे वा, मतलब आज रात नाच होगा, गाना होगा, वो भी मखन मार के, भाई साप, यहाँ पे घाना मेलेगा, गाना, थोड़ी देर पे शुरू होने वाला है, गाना, खाना, खाना, फूट, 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 अरे साप, पहले आप गर्मा गरम गाना देखे तब सक में आपके लिए गर्मा गरम खाना लाता हूँ ये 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 पी कर देखिए देखकर पीजिए अरे वह क्या गाना है वह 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 और शुरु दोने दे इश्क है पाली को एक गत्रा, गत्रे में तुफाल, एक हाथ में अपना दिल रख ले, एक हाथ में रख ले जाँ खाली दिल ने जान वे मंगदा इश्क दिल वे जान वे मंगदा इश्क दिल वे जो कोई कोई लंगदा इश्क दिल वे जो कोई लंगदा जोगियों के पीछे जैसे जोग लग जाता है प्रेमियों को प्रेम वाला रोग लग जाता है जोगियों के पीछे जैसे जोग लग जाता है प्रेमियों को प्रेम वाला रोग लग जाता है लाख बचाएं दामन लोग लग जाता है दिल पे आश्कों के निशान इस रंगदा इश्क दी गली बेचो कोई कोई लंगदा इश्क दी गली बेचो कोई कोई लंगदा नाम है दिवाना नाम है दिवाना दुजा नाम नहीं कोई प्यार के जैसा बदना में कोई इश्क से बड़ा इलजाम नहीं कोई इश्क से बड़ा इलजाम नहीं कोई इश्क आशिकालों सुली उते तंगदा इश्क दी गली विचों कोई कोई लंगदा कि कि तो दी जी कोई बाख कि अचै अटीक सब्सक्राप करें आप अप अचैराश कराऊ आप एफ गालगड़ी तक होड़ी तुड इी जान विश्क रखोड़ी तुड य है की अद्धेव थे अद्धेव क्या अदिए है अद्धव अद्धव अद्धभ हां अद्धण है अद्धड़िए है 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 छोड़ दैसे है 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 सलाहराम किया अलाद क्या बोला पिर से बोल और क्या बोलेगा तेरे को सालाहराम किया अलाद अलाद यह सब क्या है मिट्टी है गर्मी चूसलेगी तो अपने माथे पर लगा बहुत गर्मी है वहां पर तू अपने अपको डॉक्टर समझ लगा है क्या यह पुरे बोड़ी पर मिट्टी लगाजी तूने सिर्फ इसलिफ श्तिक्स अलाद तुम लोग क्या मिट्री को समझे तुम लोग यह इंड्रीवाटर शोर्बाक यह फुप है शूप यह चूप अंग्रेजी ऐस भलते इसको अरे शूप यह शूप नहीं सूप यह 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 चुण किया सिखना वाव इस अमेजिंग यार क्यों पसंद नहीं आया नहीं बहुत अच्छा है यह तो चिकन सुप से भी बैटर है काय का बनाया है मेंडग का मेंडग का जंगल में चुवा नहीं मिला ना इसलिए अरे कैसा जल्दी चल वरना मेंडग की आजाएगी बदला लेने के लिए जान लेकि पीछा छोड़ेगा क्या तुम बंबई जाना चाहते हो और मैं इस दल्दल से निकलना चाहता हूं और बगबग करने के लिए मेरे पास वक्त नहीं तो तुम्हें कौन मू लगा रहा है कडवी जबान कडवा आदमी तुम क्या टपके मेरी जिंदगी में कभी खून कभी लाश कभी बंबलास्ट कभी पांच मिनट चुब भी रहा करो तुम्हें मेरी आवास पसंद नहीं है मुझे तुम्हारी शकल पसंद नहीं है स्टॉप सिग्नल ओके थैंक्यू टाटा पूरी नजरवाले तेरा मुझ काला बहुत कमीन आये तु अपनी जान तो बचानी है पुलिस से अगला जिये या मरे तुझे कोई परवा नहीं ना दाबे बेन बचाया होता तंदूर में पड़ा होता ओ तुने बचाया है अरे तुने तो फशाया मुझे बुलाया नहीं होता तो मैं आता है क्यों इस शड़ी हूँ जगा पे बुलिया हेलो धरंगे मैं बहुत मुसीबत में हूँ मुझे बचा लो मुझे तुमारी जरुरत है रहम क्या मैंने तुछ पर बड़े बाप की अउलाद है इसलिए फासा है तेरे सूट बूट तेरे पैसे तेरे रुद्बे ने फासा आया तुझे उन लोगों को तेरे जै अब चाहिए था तो राप जी तक पॉचने के लिए जलता है तुझ मेरे पैसे पर मेरी काम्याभी पर मेरी पहचान पर मेरे जायज होने पर जलता है एए नीचे उतरो नीचे उतरो क्या बात है साब आतंक बादी डूट रहे है ए मुझे कोई काम धंदा नहीं है क्या प्रोटीन चकिंग कर रहा हूं ट्राक नंबार अंदर क्या है अरे कुछ नहीं है साब अरे सडेला ट्राक है यार क्या होगा अंदर तुम चुप रहा हो फोल के दिखाओ क्या है एक पांडर से खबर आई है तो आतंक बादी एक ट्रक चुला के भागें तो यहां थोड़े ही आएंगे प्रेम ना चौबे की इलाके में आउस तक को याया है कोई नहीं एनिवें ट्रक का नंबर या उनका हुलिया मिला हाँ सर ट्रक का नंबर तो मैं भूल गया औ हुलिया उन्होंने बताया था कि एक अंडरेस है और दुसरा पठान है उसके बाद रेडियो खराब हो गया सर हम्म्म हम्म्म है ऐसी जोडी तुम लोग ने कहीं देखी? नहीं पताल में शाले कहां होंगे? मालूम नहीं सर तुम रेडियो के बेस लाके मैठो एए चलो ट्रक खोल के दिखाओ चलाब आये चलाब देखिये हमालदार जी सब लेको अंदर क्या है नहीं सब अंदर कुछ नहीं है ट्रक बिलकुल खाली है ठीक है जाने दो ट्रक को जाने दो अंदर के जाने लाक अंदर के बड़ा मरियम आदाब जीती रहो आफ़ताब की कोई खबर अभी तक तो कोई खबर नहीं सबर करो अल्ला पर भरोसा रखो पर वो तो अल्ला को मानता ही नहीं सारे रिष्टों की डोर उनके हाथ में हैं जिस दिन वो डोर खीजेंगे तेरा बेटा अपने आप कीजा चलाएगा तुम्हें क्या लगता है अब क्या होगा जो होना है वही होगा मुझे लगता है मैं अथोरिटीज को सब कुछ बता देना चाहिए सब बता देना चाहिए तुम्हारी मा को कैसे आगवा किया गया ताकि तुम मुझे यहां राजिस्तान बुलाने पर मजबूर हो जाओ और प को बहुत अच्छी तरह से जानता हूं यह सिर्फ भली का बक्रा ढूंड रहे हैं यह बात हम दोनों की हो चुके है आफताब और कानून की मदद मांगने से तुमारी मर्दानगी कम नहीं हो जाएगी कि तु अपने आपको बचाना चाहता है ना तो जा हाथों में चुड़ियां बेन ले और अपनी रिहाई की भीक मांग ले दरोगा से जा अपने बाप के नाम के पीछे जाके छुपचा साले तुम लोग क्या छेट महां रहे थे चला आइड़ तुम लोग क्या छेट महां रहे थे चला आइड़ अचाना अचाना आइड़ रुक जाओ अपने आपको मेरे हवाले कर दो वरना गोली मार दूंगा कम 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 मैं सीविया ओफिसर जड़े जाओ ये केस मेरे अंडर है आप लोग अपने आपको मेरे हवाले कर दो देखिये सर हम तोनों बिल्कुल बेकुसूर हैं मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ मैं आप लोगों को मदद करने के लिए तैयार हूँ लेकिन पहले आप अब, अब. एंए! ये क्या कर रहा है तु? तुम मुझे नहीं मार सकते. एक आदमी को तुम पहले ही मार चुकाँ. लेकिन वो जिन्दा था. वो तुमेरे हा थो नहीं मरा. किस्मत अच्छी दीजा लेगी. जो मेरे हा थो नहीं मरा. मैं जानता हूँ तुमने उसके उपर गोली क्यों चलाई क्योंकि मैं तुम्हारे और तुम्हारी मा के बारे में सब कुछ जानता हूँ मुझ पर विश्वास करो, मुझ पर विश्वास करो, मैं तुम दोनों के इंसाफ दिलाऊंगा देखा, ये है तेरा इंसाफ नहीं, आट… दोन फायर! दोन फायर! रुखो! पायर मात्त करो! कि ऌरदानी व्यामिया यंभना बट मात्त का! झाल, बगना सक्रेणलत्त का! मात्तर फिया य हो cheekाता पामिया य है झाल, व रखा है चयाता मिया जाहितने तोन फायर! जाङरार्स भी नहीं, पाइक्थ घिएसबीक कि एच्क्थर भाला है फब संस्वारे मिलhigh जे जाल बाल सब चुकत मेंय? ये स्वारे हैं! यहेस कि ये क्या किया तुमने तुम्हारा दिमाग ने खराब हो गया अरे दिमाग तुम्हारा खराब हो जाता है पता ने क्या हो तुम्हें गोलियां चला देते हो लोगों पर इसलिए मैंने एक गन भेग दी क्योंकि मैं तुम्हारे साथ और किसी लफड़े में नहीं भसना चाहता कुछ नहीं होगा तुमको अरे बात सिर्फ मेरी नहीं है बात तो अब हम अब भंग्टा पतागर इस ट्रेंट का अगला स्टेशन कौन सा है कि बातों में आएंगे तो हम अपनी नौकली से हाथ दो बैठेंगे देखिए बैकुंड साब मैं यां सोराब जी की केस की जट ढूंडने आया हूं अपने बादूरी के नमोने दिखाने नहीं मुझे शक हो रहा है मिस्टर जडेजा आपके इरादों पर रपट भेजूंगा में हटक्वाटर अरे कौन से रपट अपने इरादे तो आपके बदले हुए लगते बैकुंड साब यू लगता है जैसे आप उन लड़कों को मारने पर तुले हुए हैं आप अपनी हद से बाहर जा रहे है मिस्टर जडेजा आप मुझे पर शक्व नहीं कर सकते कोई आतंग वाधी ऐसी भरी पिस्टोल थोड़ी नहीं फेगेगा आपको क्या लगता है मुझे भी वही लगता है लेकिन अगर वो बेकसूर है तो उन्हें कौन फसा रहा है कि चलो तुम्हारे साथ भाग भाग के तो मैं अपना घर का पिन कोड नंबर भूल चुका हूँ यार पिन माग तो कोई पैन है पैन एक सेकड़ चलेगा तुम क्या जानों प्यार क्या होता है प्यार की खुश्बू का नशा क्या होता है आखों से आखों तक का पता क्या होता है जब प्यार करने वाली का साथ हो ना तो इंसान दुनिया से अकेले लड़के भी जीत सकता है लेकिन तुमने कभी किसी से प्यार किया हो तो जानो ना तुम जानते क्या हो मेरे बारे में वाट? डॉन्ट टेल में तुमने कभी किसे से प्यार किया है कहां? मानपूर की रेद में? या चांदनी के नीचे? शड़ाप! वाँ! अंग्रेजी में? सीखा भी तो गाली, हाँ? ओ, रागिनी! याद है जिस दुनिया के बारे में हमने सोचा था? या व एक बारे में तुमने सोचा था? या ये एक भायानक हकीकत? अ रागिनी, कहा हो तो? कहा हो तो? पारे मुझे दृआँ पंडित से मिलना है? अब मुझे दृआँ दृआँ पंडित से मिलना है? एक मिनिट दृआँ जड़ा स्टेशन बाते तृआँ पहले मेरी बात सुनो अव्ताब और दृआँ ज़ाँ पूटकर आगरा की तरफ भाग गया हैं हम उन्हें आगले स्टेशन पर पकटने की कोशिच करेंगे, ओवर! लेकिन, लेकिन सर आपकी तैकिकात कहां तक पोची? Sandhya, मुझे तु लगता है कि सोराप जी के हत्या के पीछे जरूर किसी सिनियर लेवल के ओफिशल का हाथ है सार वो बैकुटी हो? शड़ाप! क्या बक्ती रहती है? बागल से! अन्य न्यू इंफर्मेशन तुम्हें जो काम सोपा था उसका क्या हुआ? जिस कम्रे की बाद धननजय पंडित कर रहा था? सर वहां से 13 जून 97 का एकनॉमिक टाइम्स अकपार मिला वो भी आदा जला हुआ सर सुनिए, उसी दिन धननजय पंडित की फोटो छपी थी अकबार में जस्टिस सुराब जी से अवार्ड लेते हुए संध्या, इस आवाज किसकी है? किसकी आवाज आई ये? कोई लड़की धननजय को ढूलते हुए यहां आई है सर मेराम, इस लड़की की बातों से लगता है कि कोई जानता था कि धननजय और सुराब जी एक दूसरे को जानते थे सर ये बात रूटीन नहीं है, आपको क्या लगता है? मुझे भी यही लगता है संध्या, तुम उसे तब तक जाने नहीं देना जब तक हम वापस नहीं आ जाएं मुझे लगता है उन दोनों लड़कों को पकड़वाने में ये लड़की हमारे बहुत काम आ सकती है इस बार गलती मत करना, over वैसे सर, बाकी सब का रवया कैसा है? वो सब मैं बाद में बताऊंगा, पहले उस लड़की को हिरासत में ले लो ओकी सर, सुनियां ओ शिट कहां पोचे हम हम तो मही के बही है ट्रेन चल रही है लड़की का फोटो और वो भी तेरे पास? इसका मतलब कि तुमारी जिंदगी में भी कोई था क्या हुआ? बात नहीं बनी? पीटरफुल गर्ल दिल तोड़ दिया होगा तुने इसका जगडा कर दिया होगा इसके साथ और करी क्या सकता है तू? उसके खरवालों ने रिष्टा तूड़ दिया और करेंगे क्या बिचारे रिष्टा तूटना ही था तुम्हारे पास पैसे नहीं होंगे अच्छी नौकरी नहीं होगी मेरे बाप का नाम नहीं था मेरे बाप का नाम नहीं था आफताब तुम सुन रहे हो या नहीं? या बापा तुम्हें खली मेरे खर लिष्टा लेकाना होगा अबा का तबाबला हो चुका है परसों अब कश्मीर जा रहे है और इसके बाद हमेशा के जो कि अदर। आर जगा जाला सब है मागर हाए, तुझे ढूंडे नजर, तु आया, ना आई ख़बर बान्यमा, जान्यमा, बान्यमा, जान्यमा, बान्यमा, जान्यमा, सच्चे धामें सच्चे जारतेने तोलना तिरबिन नई जीन मर जाना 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 तोलना कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कितने इंगीत थे इन होटों पर अब कितने फगला दे तुछ आख हो गरा पिर वफा हो गरा सच बता प्यार में छूट नहीं बोलना तिरबिन नहीं जीना मरजाना थोलना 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 तेरे बिल नई जीना मरिजाना तोड़ुनू सर्, ट्रेन पांच मिनट में आने वाल लिए अब देखता हूँ साला जड़े जाक कैसे आता है मेरे रास्ते में सर, कुछ भी हो, आखर वो से भी आएक आदमी है देख चुके हो तुम सब लोग किस तैसे वो बार-बार मेरे रास्ते में आ रहा है बार-बार दोनों को छोड़ता जा रहा है इस रेपोर्ट के पहुंचते ही सस्पेंड हो जएगा साला जेए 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 मेर रागिरी हाई आगे पुलीस तुम लोग का इंतिजात कर रही है इस्टेशन पर तुम लोग ट्रें से उत्रोग साफ प्यू लोग बोल रही ही लूग भार है जेए आगे पुलीस तुम लोग का स्टेशन पर इंतिजार कर रही है भाज fib 4 अभे इडियए Τुम लोग का स्टेशन पर इंतिजार कर है आगे इडियओन čाजनğı कोशिष कर आगे य। अभे क्या कर रहा है मरना है क्या? क्यूกरों still रहाँ हाँ हाँ झाल झाल अप्ताप, आगे लवीकर, जढ़ीकर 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 झाल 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 सर्ट्रेन का ड्रेवर बढ़ चुका है वो गलट ट्रेक पर चली गई है और वो आगे जाकर ट्रकरा जाएगी क्योंकि आगे बंद सुरंग है झाल मर गई साले इतनी आसानी से मरने वाले नहीं हैं सर वो देखिए कि भगता सर इनकी काड़ी के बारे में सारे चेक पॉस्ट को खबर कर दो नाकबंदी कर बादो आसपास के सारे रेल्वे स्टेशन्स और यह पोर्ट्स के बारे मैं मुझे बताओ सर्ट एक मिन्ट एक मिन्ट इसका मतलब है कि हम दोनों एक दूसरे से बिना वज़े बंदे नहीं जै बिना वज़े नहीं इसके पीछे भी कोई बात होगी जै का जा रहो तूम मैं बंबे फोन करने जा रहा है उपने वकील से बात करने मुझे लगता है इस दलदल से मुझे वो रचा सकता है चिन अया हर है एलो वकील साब में धर inject बोल रहा हूं । तुम काह ओं Are you all right? तुम ठीक तो हो ना? मुझे कुछ समझ में नहीं आरा, वखील साब. मैं बहुत बुरी तरह फस चुका हूँ. I know, मैं जानता हूँ, तुम्हारे भाई ने तुम्हें फसाया है. God knows और तुम्हें कितना फसायेगा. मैं अब उससे आजाद हो चुका हूँ. वो अपने रास्ते जाएगा, मैं अपने रास्ते. बेखुफ मत बनो धननजाई. उस आदमी का तुम्हारे साथ रेना बहुत ही ज़रूरी है. जब तक वो तुम्हारे साथ नहीं होगा, मैं तुम्हें बेगुना थाबित नहीं कर सकता. फिलल तुम्हें सिर्फ इतना बताओ, कि इस वक्त तुम कहां हो? पता नहीं, धौलपूर के कहें आसपस. आल राइट, तुम्हें काम करो. कल सुबह आगरा से बंबई की फ्लाइट पकड़ो. टिकेट का बंदो बस, मैं कर दूँगा. लेकिन आफ़ थाब के साथ मैं... देखो दरनजय, मेरी बाद ध्यान से सुनो और समदने की कोशिश करो. तुम्हारे खिलाफ आतंकवाद का इल्जाम है, और जिसकी सजा सिर्फ फांसी है, समझें? अगर तुम फांसी से बच भी गए, तो कम से कम 35 साल जेल में सड़ोगे तुम. अगर तुम्हे बचाना है, तो मुझे वो आदमी हर हाल में चाहिए. अगर वो निर्दोश है, तो अपने आप छुट जाएगा. कि इस बात का भी तुम्हारे साथ कोई लेना देना नहीं है. तरण जे, अगर तुम अपनी जान बचाना चाहते हो, तो कम से कम इस बार मेरा कहना मानो. ओके. क्या बात है, जे? कुछ नहीं. कहा जा रहे हो तुम? रात होने वाली है, मैं अंधेरे की आड में खर पागल हो गयो, क्या? पुलीस तुम्हारा वाँ इंतजार कर रही होगी. मैं कुछ नहीं जानता, मुझे अपनी अम्मी के पास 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 पुचना है. और उसके बाद? अपनी अम्मी को लेकर कहीं चला जाओंगा? अफथाब, एक बार. सिर्फ एक बार ठंडे दिमाग से सोचो. ये केश कितना बड़ा है, तुम्हें कोई अंदाजा नहीं है. मेरी अभी अपनी वकील से बात हुई है. और वो लोग आतंगवादी का ठपपा लगा के तुम्हें और तुम्हारी मा को अंदर कर देंगे. कम से कम अपने मा को तुम बचाने की सोचो. बचा लूँगा. मान जाओ, आफथाब. पंबई जैसे शेहर में भी कई बेगुना लोग जेल में घुट रहे हैं. अफथाब, मैं पूरा इंतिजाम कर चुका हूँ. हमें आगरा से बंबे की फ्लाइट लेनी है. वहां मेरा वकील चनॉइ सब ठीक कर देगा. चला. एक मिनिट. हमें आगरा पहुँचना कब है? कल सुबे, कमान. नहीं. अभी एक कहानी बाकी है. आफथाब और रुकसाना की कहानी. अफथाब ने मुझे सब कुछ बता दिया है. इसी शोर में रहती है, ना? चलो, एक बार उसे मिलाए. कोई फाइदा नहीं. अपनों का साथ बड़ी मुश्किल से मिलता है. इसे इतनी असानी से मच छोड़ना. अब क्या करें? वैं अंदर से रुकसाना की शादी हो रही है. अब क्या करें? तब तक तुम लोग यहां इंतिजार करो. चलो, रुकसाना. चलो, रुकसाना. चलो, रुकसाना. रुकसाना. क्या कर लोग जब करेंगा है. रुकसाना. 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 अब यहां तो रास्ता ही खतम हो गया हमारी फ्लाइट चूट जाएगे नहीं चूटेगा बबा कोई ना कोई रास्ता जरूर होगा चलो मेरे साथ क्या बात है डर लग रहा है हम इस तरह भागाए है क्या लोगों की रिष्टा कुपूल होगा लोगों ने रब को रब कहा है लेकिन मैंने अपने यार को रब कहा है और मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि मुझे मेरा रब मिल गया आगे रब की मर्जी और अगर मैं अपने रब को जानता हूं तो उसे ये रिष्टा कुबूल होगा कुबूले कुबूले कुपूले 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 अफ्ताप प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है हमें एक कारवा मिला है जो कल सुभे तक हमें आगरा पहुचा देगा प्यार नहीं करना जहान सागा कहता है कोई कुछ कर ले ये प्यार होके रहता है हाँ प्यार नहीं करना जहान सारा कहता है कोई कुछ कर ले ये प्यार होके रहता है आख लड़ जाती है, नींद उड़ जाती है, आग लग जाती है हाए मजबूर होके दिल देना ही पेंदा है, हम लेना ही पेंदा है हाँ जी हाँ तुम मेरे सामने फिर भी है दूरिया, है रब आशिकों की ये मजबूरिया तुम मेरे सामने फिर भी है दूरियां हर अब आशिकों की ये मजबूरियां तिर याद याद आए मिर जाल जाल रातों को बज़ती है खन खन जूरियां दिल दिना ही पेंदाए वगली ना ही पेंदाए हां जिहां हम प्यार से चले जाना है प्यार तक दर्या में डूब के दर्या के पार तक हम प्यार से चले जाना है प्यार तक दर्या में डूब के दर्या के पार तक ये हाल हाल के साथ ये साल साल एक एक पल लंबा एक साल जे साल जे दिल देना ही पेंदाए हम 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 देना ही पेंदाए हम प्यार में करना जहान सारा कहता है कोई कुछ कर ले ये प्यार होके रहता है आख लड़ जाती है नीद उर जाती है अग लग जाती है हाए मजबूर होके दिल देना ही पेंदाए गम लेना ही पेंदाए सुक्रिया एझा कर दोता ही पेंदाए कर दो देना ही अपेंदाए अब किसी ना किसी काउंटर पर मेरे वकील ने ज़रूर टिकेट छोड़ा होगा अब ताब तुम हाँ देखो मैं यहाँ देखता हूँ कि आओ रुख साना अब कर देखते हैं अब कुछ बात करना चाहता हूँ आपको नहीं जी मेरा नम चीनाओए हैं मैं उनका वकील थारा खेल खतम हो गया स्वर रुको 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 बैकून रुको समझदारी से काम लो पिस्टोल नीचे करो अरेस्ट हैं बुको अइल अधर तुम लोग निकलो, मैं इनको रूप लेकित तुम जाओ अस्ताब, जाओ जाओ, जाओ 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 उणाल कुछ आपड़ोस, रागिनी यहांस पास कोई हॉस्पितल यहां जवा गाना जवरोर होगा, पाइंद उनक्रफिटा पड़ा हो एफ्लेश कोई हुअ पास कुछ आपड़ो एकुन जा रहा एफ्लेख धामुड़ोर, पासती है दूरोर। जाएंगे तु बोलिस को बता चल जाएगा मैं आफ ताको डॉक्टर के बास तो जाने पड़ेगा रागनी फास्टर ये मेरी बात समझ जोगी जोगी देखिये ये केस में पोलिस को बताएगा नहीं ले सकता डॉक्टर साब समझ ले कोशिश कीजिए इसके सीने में गोली लगी है तास्ट नहीं बॉक्टर साब लेकिए ये क्या करणा आप दोग्टर साब दोग्टर साब प्लीज मेरे दिमाग की बैंड बजी है ओके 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 आफ दोई आफ दाब क्या सोरो थे ये सब करने की तो क्या तुम्है युँए छोड़ देता और तुम्है क्या जरूँदी आप उठ पलटकर वापस आने की मेरी जान बचाने की तो क्या करता तुम्है युँँए छोड़ देता जल अब तु जल्दी ठीक हो जा एक और काम कर दे मुझे दरका ले चल आज हमी की ये शिकायद भी दोर कर देते आज है तू जमाने बरके बनाता है सारे बिगड़े काम करीम सारे जमाने का करसाज है तू इस शाने करम का क्या कहना इस शाने करम का क्या कहना तर पे जो सवादी आते हैं इस शाने करम का क्या कहना दर पे जो सवारी आते हैं एक तेरी करीमी का सदका वो मन की मुरादे पाते हैं एक तेरी करीमी का सदका वो मन की मुरादे पाते हैं इस शाने कर्म, शाने कर्म का क्या कहना इस शाने कर्म जाने का रुपा जाना इस शाने कर्म काली न रही रहमत से तरी दुख दर्द के मारों की जोडी क्या तेरा कर्म है दर पे तरे बढ़ती है अदारों की जोडी शाने कर्म का क्या कहना इस शाने कर्म मुश्किल को तु आसान बना देता है हर कुन चाय उमीद खिला देता है तक्दिर से हो जाय जो भाई से चुदा उस भाई को भाई समिला देता है शाने कर्म का क्या कहना इस शाने कर्म का क्या कहना जो पताब जिन अड़ा प्यामंगर आप प्यादा जिन अड़ा प्यामंगर आप प्यादा अप आप नड़ा मैं जीना चाहता हूं बाबा, क्योंकि मैं इसे बेकुना थाबिद करना चाहता हूं. अम्मी आमेशा कहती है, तू जहां जहां चलेगा, खुदा साया बन कर तेरे साथ होगा. आज मैं मुड़कर देखना चाहता हूं. कहीं मैं अकेला तो नहीं? नहीं बेटे, तू अकेला नहीं है, उसकी नजर में सारे रिष्टे जाइज है, और तुझे में तो उसकी सबसे बड़ी जीत है, क्योंकि इतना सब कुछ सेने के बात भी, आज तूने सब को माफ कर दिया. मिलती आए करम की बीकुने, इस सिदार की सखावत क्या कही है, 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 पके रिष्टे तेरी रहमत से जो बन जाते हैं, कच्चे दागे से बंदे लोग चले आते हैं, कच्चे दागे से बंदे लोग चले आते हैं, तू मिला देता है बिच्डे हुए इनसाना का, तेरे यह लोग देता है पिच्डे हुए इनसाना का, खाली न क्या मंगता पाली, मोताद यहां जो आते हैं, मोताद यहां जो आते हैं, इस शान करम का, क्या कहना इस शान करम का, इस शान करम का, आते हैं, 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 मुझे दो फरार कैदियों की तलाश है, यहां ऐसा कोई नहीं है, मैंने कहा न, यहां कोई नहीं, जाने दीजे सर, यहां से चलिए कहां आख दालाश है, आख जित दालाश ने मनेके ताल में नहीं, तो प्सक्न प्रण प्रान का आख आख दirt, अफिधल European तो, अश्वक प्रण uploadedART . कमरा की नहीं चुनोय मैं चुनाए, तुम यहां किया गर्रही है, डॉन्क फर्लैक्स एक सेकंड, एक सेकंड, इसो क्या आफताब, यह मेरा आफताब, यह मेरा आफताब, यह मेरा आफताब, तुम यहां कैसे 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 आफताब, जराब मुझे इनकी बात सुनने दो सर इनकी बात मत सुनिये चिनौई शुराप टोंड एक लेकर चाहिए तरण जेब मच परमत करो अफ़ताब यह बहुत बड़ी गलत फैमी है कोई गलत फैमी नहीं है सब कोच एकदम साफ है अब कोई चाला की मत करना लॉंटे यह क्या कर रहे हो बाइकुंट यह मेरा केस है तारा केस था अब यह महारा केस है अब तु सस्पेंड हो चुका है क्या बक्ते हो बक्ता दिखा साले को अब चलो तुम लोग, खतम होगे अब थारा खेल जारो, साले को गाड़ी में अफ्ताब, अफ्ताब मेरी बात नाजी कोशिट दो ए छोड़िये मुझे मुझे से पात करनी है अफ्ताब अप्ताब अफ्ताब अव्ताब अव्ताब आफ्ताब अमी जल्दी से समान बांदो हमें फॉरण यहां से निकलना है धनांजय कहा है भूल जाओ उसे वह गिरिफ्तार हो चुका है लेकिन बेटा वह हमारी वज़े से तो फसा है और तुम्हें तो उसे छुड़ाना चाहिए अमी मैं कुछ सुनना नहीं चाहता मैं कबूल करता हूँ कि आफ्ताब निर्दोश है और उपर लिखे गुनाहों में मेरा और सिर्फ मेरा हाथ है साला कुछ काम नहीं आएगी ये तेरी खुर्बाने कुछ काम नहीं आएगी आफ्ताब को तू इस तरह से तो नहीं बचा सकता है उस हरामजादे को तो मैं छोड़ूंगा नहीं देखे आप उसे कुछ नहीं करेंगे आफ्ताब की खबर लेके आता हूँ आफ्ताब कहां जा रहे हो उस पेयोकुफ हो चुड़ाने आफ्ताब का दूड़ निकाल उस हराम के पिल्ले को उसको गाहं भर में कुट्टे की तरह घसीटना है मन्ने चल्दी जाओ बाल जाओ बाल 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 कि अ खुछ और या रि भुछ आप खुछ झाप और डुछ रिए Pर जुछ उड़ कि अचिए झाप गुछ कि बाती है कि अखने रखने हुआ। इनकि जाती है... कि अखा जराई सकती ही है मढ़ेर पहाल मढ़ेरण कि कि अछे ! मढ़ेरण बुचिता है और मढ़ेर, मिध्या रिभी ! Θंब आर पी चम्झाइ mercury ! बहुत मारा ना तुझा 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 नहीं करेगा किस ने तुझा ने करेगा किस ने तुझा ने को हराम खोर तुझा मारा उसान कर दिया है लॉन्डो शुर्की मौत मारूंगा तुम लोनों को नच हुआँ तुझा रखो शालो के उपड़ तोजो जाने के लिए का गया था था दुझा क्यों निकल आओ यहां से ज़े हो यहां से तुम ने अपने आपको गिर्फतर करवा दियाओ अरे बागल यहाने का अंजाम जानते हो तुम यह क्यूं आ है मैं तुम्हारी बौत याद आ रही थिना इसलिए अरे मजाक चौड़ो अफ़टाब जब भागने का मौका था तो भागे क्यून है यहां क्यूं आ है तुम्हारे हर सवाल का जवाब देना मैं ज़रूरी नहीं समझता और वैसे भी शायद इस सवाल का जवाब मैं खुद नहीं जानता मैं बयान दे चुका हूँ आफटाब कि सब कुछ मैंने किया है और तू निर्दोश है पागल हो गएगा तुम क्यों किया तुमने ऐसा तुम्हारे हर सवाल का जवाब देना में ज़रूरी नहीं समझता और वैसे भी शायद इस सवाल का जवाब मैं भी नहीं जानता है जवाब दो कहा हो मैं रूरा बोलाओ सब्सक्राइब करता है आपको क्या लगता है कितनी दूरी पर है देख फिफ्टी तू हंड़िद मीटर्स सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो आप कर दो झाल झाल मैं माल भेज रहा हूँ, घबराओं मत वाह, भक्ता, वाह दाद देनी पड़ीगी थारी मारे ही आस्ती में पला और मुझ जैसे ही आदमी को बेवकूप बनाया जिन हत्यारों को बरबाद करने का हमें ओर्डर मिला था वही हत्यार तु दुश्मन को बेशने चला था वाह, वाह, हम सब को तुझ पर नाद है, नाद वए वए झात वए व exhib वो वाथ वए वह वए वे विए कि यह सब क्या हो रहा है भक्ता कि सर कि मैं आपका पीछा करते करते यहां तक आया मैंने देखा कमांडिन साब आपको बेहुश करते यह कि वो आपको मार देना चाहते थे इस ठीक वक्त पर आपको होश आ गया वह ना आ आज हम दोनुं मारे जयाते लेकिन तुने तो इसकी जान ही लेली और कोरा नहीं था तर क Evet मैंने रडिया बातें सुल लिखी हमें इस ही आत्मी की तलाश थी सर इसका मतलब के बारे मेरा शक सही था विल्गोष हो है वकता जाव दो भाइक नंकि आवाज में जवाब दो हां मैं के खुल रहा हूं कुछ नहीं हुआ है मेरे आवाज को Valentin के नहीं थीयुक है ठीक है अब क्या होगा सर अब क्या होगा यही तो मौका है उन खरीद्दारों को पकड़ने का तुम दो ट्रक में हत्यार कीजेगे पत्थर भर दो और अपने बीज भरोसे मंद आदमियों को साथ ले लो कि सर अपने आदमियों को इकठा करता हूं राइट कर दो दो दूसरे रास्ते से पहुचो एकुंड तुमारा गया मगर हमारा क्या होगा सर तुम दोनों को थोड़ी देर यही रुकना होगा मैं बॉर्डर से लट कर तुम दोनों की कारवाई पूरी कर दूंगा बट वाइनाट नाओ क्योंकि बत्ता तैयारी हो गई हाँ गड़ दो यहां रहेंगे बागी हमारे साथ चलेंगे लेकिन सर आपको आपका आदमी मिल गया हमें जान जुलेप नवाए जुलेप, क्या भगता जुले पे उसी ने मुझे बाम दिया था तुम्हे पुरा एकीन है हाँ बिलकुल इसका मतलब हमारे साथ जो कुछ भी हुआ उसी के वज़े से हुआ है अब वो जड़े जा को बॉर्डर पे खतम कर देगा और वापस आकर हमें अब क्या करें करना क्या है चल्ड मैं बजाते हैं अब आप नहीं तुम्हें जवानों को कुल्धारा गाउं को पीछे सगेरने को कहूं बगता देखो इस इलाके को मुझसे अच्छी तरह तुम जानते हो जो भी करना है जल्दी करो लेकिन किसी भी हालत में टेरिरिस्ट अपने हाथ से चुटने न पाए पा किसा है झाल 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 यह बख्ता तो पूरी देश में आग लगादेगा मैं हूना तूडर सर यह कुलधारा है बॉर्डर का आखिरी गाउं वो देखिये सर रखागे सर मैं इस गाउं को अच्छी तरह से जानता हूं मैं दो जवानों को लेकर आगे जाता हूं आप दो जवानों के साथ मुझे कवर कीजिए कहां गया बगुला भगता दो गलास आख अफ्ताग यह तो पीस पचीस से स्यादा है चल इनको किंती सिखाते है नूरा नूरा को मारेगा है पागल हो गया है पीछे से भी ओफिसर है मैं नाटक कर रहा हूं अपने आद्मियों को भेजो और उसे पकड़वा कर यहां मंगवाओ लेटनें तुरे लुप को कॉंटक्ट करो जी सरड की गाव पर हमला करें अर ट्रीक दू अभी तक नहीं समझा जड़े जा, सोराब जी, गोदाम वाले, पीका वाले, हवल्दार जेटा मल, ट्रेन वाले, और बैकुंट को मैंने ही मारा था, और उन दो लड़कों को मैंने ही फसवाया था, तुझे यहां मरवाऊंगा, और उन दो लड़कों को वा मारूंदा, उसके बाद मैं कमान्ड जेट वनूंदा, मारदो साले को! कर दो लड़कों को! झाल झाल बोल नहीं सकता क्या हट नहीं सकता क्या झाल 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 पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर को धारन करती है और शास्त्र कहते हैं पिता की मिर्ट्यू के बाद उनके अधूरे संसकार उनके सारे संकल्प सारी इच्छाएं सब कुछ बड़े बेटे को ही पूरा करना है पिता के वन्ष को आगे बढ़ाना है और पिता के सारे संसारिक रिष्टे नातों को मन वचन कर्म से अपना लेना है लो आफदाब अपने हग को अपना लो तुम्ही तो अपने सारे सवालों को जवाब मिल गया आफदाब लेकिन कोई अब तक तुम्हारे जवाब के इंसार कर रहा है तो जवाब जाती थी ना में तो सुन तेरा फैसला पाक था तो ने तो सिर्फ प्यार किया दो काम सबको वक्त ने दिया मैं अला मिया से दुआ मांगता हूं कि वो हर औरत को तेरे बराबर की हिम्मत दे और हर बेटे की तक्तिर वो जैसे अच्छी लिके जिसे तो जैसे अभी मिली बाफ करते हैं मुझे पड़ा होने में थोड़ा वक्त लग गया मैं अवेशा कहती है कि मैं इतना अकेला क्यू रहता हूं कि मैं रोता क्यू नहीं किसी से साहरा क्यू नहीं बागता हूं आज भागता हूं जै अब मैं अकेला नी रहना चाहता हूं पर रोना चाहता हूं आज भागता हूं इस दर की स्दार वक्त जाना चाहता हूं जै खाली नहीं बागता पारी मुतार यहां जो आते हैं वो जो लिवर के जाते हैं मुतार यहां जो आते हैं इस शानी करम का क्या कहना विस शानी करम का मुतार यहां जो आते हैं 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 झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल.